और शिलेब हिमाच्वल की खबरों करूख करेंगे बड़ी खबर के साथ बड़ी जानकारी आपको बता दे हिमाच्वल विधान सभा का मौनसून सत्राज नवहा दिन है प्रश्रकाल से सब्दन की कारवाही शुरू हुई विधान सभा में इंपोर्ट ड्यूटी का मामला चाहोगी विधान सभा में इंपोर्ट ड्यूटी का मामला भी दरसल उठाया क्या है ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं हिमाच्वल विधान सभा मौनसून सत्र का आज नवहा दिन है और आज प्रश्रकाल से शुरू होगी सदन की कारवाही अब राचुस्प मंत्री ज रगत सिंग्धे की प्रस्ताव रखेंगे और सदन में कई मेग्वपूर्ण विश्यों पर चल्चा भी होगी संचौली के साथ कम्यूस पटी मस्धित पर विवाद हो चुका है अवैद मस्धित को लेकर लोगों का विरो धिच्रारी है दरसर प्रशासन से आसवाशन के बाद प्रदर्शन को रोका किया और मस्धित का मामला फिलाल विचाराधीन है नगर निकम के पास सुमाफला विचाराधीन रखा किया है वही मौके पर पुलिस बल भी तैनात है हिमाचल से ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां विवाद अब लगातार बढ़ रहा है एक तरफ लोगों का प्रदर्शन और दूसरे तरफ प्रशासन की ओर से आसवाशन के बाद प्रदर्शन रोका जरूर गिया है लेकिन अब लगातार कई चीजों को लेकर के सवाल भी उठाए जा रहे हैं अवैद मजद निर्मान को लेकर के शिमला में संग्राम छिड़ा हुआ है ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं बीजेपी की ओर से इस को लेकर हला बोल भी किया क्या है हम से प्रशासन से यही निवेदन रहेगा कि हमें इस जो अभैर निर्मान की है जो इसकी पूरन जो है जानकारी दी जाए पूरन इसकी जो जांच हो और जो भी यहां पर लोग आते हैं उनकी उनको आइडेंटिफाई किया जाए जाए कि कल हम लोगों ने एक मुहीं भी य से जाने के लिए कि यहां पर काफी जारा गैदरिंग हो जाती है यहां पर फ्रैडे को और आप हमको विल्कु से फिल ली होता है यही लोग है अभी आपने देखा होगा मल्याना में भी कि नहीं एक अभी लड़ाई करी है और एक लड़के को 14 टांके लगे ठीक है तो यही हो गए मनलब मेरे खाल से यह जाना वेजिट नहीं होते हैं ठीक है और छोटे-छोटे काम करते हैं कोई रड़ी लगाता है कोई कुछ करता है और मलब अल्टीमेटली जब इकठे होते हैं तो फिर यही काम करते हैं जो आपने मल्याना में देखा है आज एक लड़के का सर फड़ा है तो कल मेभी नेक्स्ट हम हो सकते हैं या कोई और हो सकता है पुरा सोशल सेक्यूरिटी और सेफ्टी का इश्यू है यह इसी के लिए गठे हुए है तो ऐसी कबर पर जादा चानकारी के साथ हमारे सह्योकी रॉबिन शर्मा हमारे सार्ज के रॉबिन जिस तरीके से अवैद मस्जित निर्मान को लेकर के लगातार बवाल बढ़ता जा रहा है फिलाल क्या कुछ इस्तिती है और इस पर प्रशासम की ओर से क्या कुछ आक्शन लिया जा रहा है यहां पर तैनाद के गए है यह पूरा जो रास्ता है यह वहां के एरिये को कनेक्ट करता है खास्तर पर जो मस्जित आने का जो रास्ता है उसको जो सड़क है संजौली की उससे कनेक्ट करता है तो इस पूरे रास्ते पर भी चप्पे चपे पर जो है वो पुलिस बल तैना उन्होंने प्रशासन को वक्त दिया है दो देनों का क्योंके कल शनिवार को यहां पर जो MC में ये मामला है इस पर सुनवाई होनी है ऐसे में उसको लेकर अभी इंतजार करने का फैसला वो हिंदू पक्ष या फिर दूसरे जो स्थाने लोग है उन्होंने किया है फिर कल क्या इस मामले पर निकल के आएगा इसके बाद जो है यहां पर स्थिपिस पर्श्ट हो पाएगी क्योंके जो खासतर पर स्थाने लोग है वो कह चुके हैं कि अगर इस मामले में जो अवैद यहां पर मस्जिद बनाई गई है इसे द्रभस्त नहीं किया जाता है तो जो उग्र अंदोलन है उसकी चेताओनी पहले ही यहां पर लोग दे चुके हैं साथ में जो स्थानी लोग जगर आप एक बार तस्वीर देखे तो यह बड़ा कंजस्ट्रिल इलाका है यहां पर मस्जिद के साथ में ही रेजिदेंसल एरिया है जहां पर लोगों की शिकायते हैं कि यह में क्योंकि प्रशासन के सामने अभी सबसे बड़ी चनौती यहां पर law and order को maintain करने की है और उसी की यहां पर कोशिश प्रशासन क्यों से की जा रही है पुलिस बलतैनाथ है ताकि कि किसी भी तरह की अन्होनी ना हो फिलान क्या इस मामले में आगे होगा इसके लिए कल शनि पार के दिन काफी भीड होती है और ऐसे में लोगों का अभी कहना है कि वो कहीं ना कहीं उन्हें दिकतों का सामना करना पड़ता है लेकिन अगर इस पर कारेवाई नहीं होती है या जो मज़द निर्मान है उस पर कोई action नहीं लिया जाता है तो फिर इस्थाने लोगों का क्या होगा बिल्कुल देखिए इसमें दो पहलू है एक जो स्थाने लोगों का कहना है कि इसमें जो लोग यहां पर निर्मान हो रहा है वो लगातार होता रहा जबकि साल 2010 से यह जो मामला है यह MC के अंदर जो है विचारा धीन था दूसरा इसके लावाई सबसे बड़ा लेकिं दूसरी और प्रदेश सरकार के मंत्री कह चुके हैं यह जो मस्जिद है यह सरकारी जमीन पर बनी है तो ऐसे में दोनों पक्ष हैं फिल्हार जो दूसरी और यहां पर कहने की जो खासत tongues यहां पर नमाज अदा होती है तो बीते वर्षों में दिखा गया है कि यहाँ पर अभी हालिया में जो संख्छया है वो त्यजी से बड़ी है जिसको लेकर यहां के जो स्थाने लोग चेंटित है उनका कहना है कि ऐसे में जब यहां पर नमाज आदा होती है तो उन्हें आने जाने में दिक्कत होती है इसके लावा जो यहां पर जो लड़कियां है उनके लिए भी माहोस रक्षित नहीं है इस तरह के जो आरोप है वो स्थाने लोगों के ओर से लगाए गए है तो देखिए दोनों पक्षों कि अपने अपने तर्क हैं क्योंकि मामले पर सुनवाई होगी जिसके बाद आगे का रास्ता तैह होगा और इसके बाद पता चलेगा कि जो अस्थाने लोग है और हिंदू संगठन है उनका क्या रुख है और खासतर पर जो इमाम लोग है लेकिन कल इस पूरे मानवे पर क्या निकल कर सामने आता है इतिवादी जो भी कारवाई है वो आगे बढ़ती नजर आएगी बहुत बहुत धन्यवाद रॉबिन आपका हमारे साथ जुनने के लिए और तमाम जानकारियम तक पहुचाने के लिए पीरे भी आपको दखाया है चले खबरों में आके बढ़ते हैं श्रिमला के संजौली मजद का विबात थमने का नाम भी नहीं ले रहा विबेन संगठनों के लोगों की ओर से धरना प्रदर्शन भी किया जा रहा है तो वहीं अवैद मजद निर्मान को तोड़ने की भी मांग की जा रही है इसी को लेकर सियासी बयान बासी का दौर भी शुरू हो क्या है तो वहीं इस मुद्दे को लेकर नेता प्रतिपक्ष जैराम ठाकुर ने बयान दिया और होने कहा कि इस निर्मान के खिलाफ साल 2010 में ही शुकायत दर्श की गई थी लेकिन अभी तक कारिवाई नहीं हो पाई तो वहीं मुखे मंत्री सुखविंदर सिंग सुखून ने कहा कि किसी भी प्रकार की वार्दात ना हम होने देंगे ना ही किसी समुदाय को तंग करना हमारा मकसद है साथ इस मुदे पर तमाम मंत्रीगर ने भी अपनी राय रखी है अब तो मैं राहूल गांधी से मांग करता हूं कि विधान सभा के अंदर आपके मंत्री कह रहे हैं जब हम लोग एनारसी की बात करते हैं तो आप उसका विरोध करते लेकिन कांग्रेश की सरकार हिमाचल में कांग्रेश के मंत्री सदन के अंदर मुक्ख मंत्री की उपस्थिति में कह रहे हैं कि इसकी जाँच होनी चाहिए और लोगों को इसका एक सर्टिफिकेट देनी चाहिए यानि NRC होनी चाहिए National Registered Certificate राहुल गांधे हिमाचल से सुरू करेंगे उनकी शरकार है अब तो पूरे देश में इसकी जहुरत पड़ गई है और शिलिरू करते हैं बड़ी खबर क्यों श्रिमला में घज्रे जल रक्षक ये बड़ी जानकारी मौनसून सत्र के दोरान चोड़ा मैदान में प्रदर्शन किया गया जल रक्षकों को नियमित करने की मांग की गई है समय पर वेतन देने की भी मांग जोरान उठाई गई ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं मार्शल से दरसल ये तस्वीरे भी अब सामने आ रही है जहां पर प्रदर्शन देखा गया है शिमला में जल रक्षक जो हैं उन्होंने ये प्रदर्शन किया है मौनसुन सत्र के दोरान चोड़ा मैदान में ये प्रदर्शन किया है और जल रक्षकों को नियमित करने की मांग की गई है ये तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं चोड़ा मैदान की जहां पर प्रदर्शन कर अपना रोश जाहिर करते हुए नसर आए और मांग की गई है कि नियमित जल रक्षकों को किया जाए और साथी साथ वेतन को लेकर के भी यहां पर आवाज उठाई गई है समय पर वेतन देने की मांग की गई है यह तस्वीरे आपको देखा रहे हैं चोड़ा मैदान की जहां पर जल रक्षकों को नियमित करने की मांग की गई है यह बड़ी खबर बड़ी चानकार तो ऐसे हैं जिनके घर में आज हम सच बोलना चाहते हैं डीपू का रासल लेने के लिए जो पैसे नहीं है अपने बच्चों की भीज भरने को पैसे नहीं है बिजली का बिल देने को पैसे नहीं है तो जल्लक सक जो है इतने कम बेतनमान में ठीक है, हम मानते हैं कि आज ही मांचल पे आर्थिक तंगी से गुजर रहा है तो क्या जो आर्थिक तंगी के लिए के जलरक्स की एक मात्र रहा गए है कि हर बार उनकी आहुति दी जाएगी पिछली बार भी अंगा करोना काल आ गया, ये आ गया, वो आ गया हर बार जो आएक जल्रक्स की आहुती देने के लिए सरकार हमारी प्रोब्लम को समझे हमारी बात को समझे हम रोड़ पे नहीं आना चाते हमारे पास पैसा नहीं तो वह हमाचल प्रदेश में विधान सभा का मौनसून सत्र जारी है सदन में ठियोग के विधायक कुल्दी प्राठोर ने सेख की आर्थिक की से समबंदत सवाल पूछा तो वहीं उन्होंने केंद्र सरकार पर हमाचल प्रदेश के साथ सौतेलव विवहार करने के भी आरूप लगाए इसी को लेकर विधाय कुल्दी प्राठोर ने जन्ता टीवी से खास बात्षित की क्या कुश उनका कहना है आपको भी सुनवा दे है हमाचल प्रदेश की पांच हजार करोड की एक ऐसी अर्थवेवस्ता जो की सिर्फ सेब की खिती पर टिकी है और ऐसे में सेब की फसल पे आज संकट नजर आ रहा है सत्ता पक्ष और विपक्ष की अपनी अपनी बात है विपक्ष का सीधा रूप है कि कॉंगेस की गैरेंटी में ये बात थी कि किस तरह से हमाचल प्रदेश में बागवान और किसान अपनी फसल के ताम खुद तैय करेगा ज्यादा बात करेंगे मेरे साथ इस समय मौझूद है कॉंगेस के विधायक ठ्योग से कुल्दीप सिंग राठोर देखिए मैंने लगबग दो सत्र पूर एक प्रशन पूछा था कि जो सेफ पे उस वक पचास प्रतिशत आया शुलुक था कि उसे सो प्रतिशत कब तक बढ़ाया जाएगा क्योंकि पिछले लोग सबा चुनाओ में परदान मंदरी नरेंदर मोती जी जो है उन्होंने हिमाचल में आकर चुनाओ के समय एक वाइदा किया था कि हम पचास प्रतिशत को हम शद प्रतिशत करने वाले हैं लेकिन उसका कारयन मन नहीं हुए अज मैं फिर से अपनी बात दोराई तो इसका सरकार ने उतर भी दिया कि दो बार मामला जो है फरवरी और मार्श के महिने में। पत्राचार के मादिम से के अंदर सरकार के समक को उठाया गया लेकिन उस पर अभी तक कारवाई नहीं हुई उल्टा अभी जब परदान मंतरी अमरीका की यात्रा पे गे थे तो वहाँ उनका समझाता हुआ और जब वो भारत वर्ष वापस आए तो पचास से तीस प्रतिशत कर दिया उसे इतना नुक्सान हमारी बागवानी को हुआ क्योंकि बाहर से वर्षिंटन एपल दूसरी जगह से इतना सेव आ गया कि हमारी जो मार्केट है वो बिल्कुल ढहएगी और साथ में हमारा जो दूसरी चिंता है वो जो अफगानिस्तान के रास्ते इरान और टर्की से से बारा है तुक्कि अफगानिस्तान के साथ हमारा समझाता है जो से बगैर शुल्क के आ रहा है वो सस्ता यहां बिकता है और उसे भी हमारी जो बागवानी है पागवानी पे खत्रे के बादल मंडरा रहे हमारी पांच हजार क्रोड की आर्थ की है और लगतार जो है लागत बढ़ रही और मुनाफ़ा जो है कम हो रहा है तो आज मैंने यही बात उठाई और मैंने जो प्रती पसके नेता है वो भी इस मसले को के अंदर सरकार से उठाएं क्योंकि यह मसला हमें राजनिती से उपर उठकर तेह करना है तो वही हमाचर प्रदीश के विधान सभा मौंसून सत्रकाच नवातिन है तो वही संदर में आज सेप की आर्थकी से जुड़ा मुद्दा उठाया गया जिसको लेकर बीचरपी के वथायक बलवीर वर्मानी प्रदीश सरकार पर निशाना साथा इसी को लेकर बीचरपी विधायक बलवीर वर्मानी चनता टीवी से खास पाच्चीत की क्या कुछ उनोंने कहा आपको सुनवाते है हिमाचा प्रदेश विधान सभा के मौनसुन सत्र का आज नौवा दिन है कई तरह के मुद्दे इस बार विधान सभा के भीतर देखने के लिए मिले लेकिन आज सेब एक ऐसी आर्थिकी जो की हिमाचा प्रदेश में करीब 5,000 करोड की आर्थिकी है एक ऐसी अर्थिवस्ता जिससरे हिमाचा प्रदेश में एक अच्छी आमदन होती है क्या कहना है सत्ता प्रदेश का हिमाचा प्रदेश मौनसुन सत्र के अंदर भी ये लगातार मुद्दे जो हैं इस तरह के उठ रहे हैं सेब को लेकर किस तरह से संकट हिमाचा प्रदेश में है और क्या कुछ किया जाना चाहिए इसको लेकर सत्ता प्रदेश ने सदन के अंदर अपनी बात कही लेकिन विपक्ष की तरफ से मेरे साथ जो है बलबीर वर्मा भाजपा के विधायक हैं चौपाल से क्या कहते हैं आप छे जिलों में सेब की फसल होती है इसके उपर संकट किस तरह से हिमाचल प्रदेश का सेव पूरी हिंदूस्तान के लोगों का स्वास्टे का ध्यान रखता है और मैं समझता हूं कि कॉंग्रिस ने जब सता हासिल करने के लिए अपनी दस गोशना है की ते उसमें ये भी कहा था कि बागवान खुद तै करेंगे रेट मंडियों में किस रेट से बागवान ने बेजना है और यहां सब कुछ उल्टा कॉंग्र सरकार में हो रहा है एक ही दिन में हजार पे पर बॉक्स गिर रहा है और यह एक बहुत बड ग्रो है इसमें ऐसा नहीं कि उसमें सिरफ यहां की ही चंडिगर, दिली, बंबी, कलकटा और सब लोगे ये आपस में ऐसी राये बना लेते हैं कि आज हमने मंडी डौन करनी है तो एक साथ कर देते हैं और बागवानों को बहुत बड़ा लौस उसका हो जाता है इसकी बागवाने जिनकी सो दो सो पीटी है, अगर उनकी पर पीटी हजार पे डौन हो जाए तो उनका बहुत बड़ा नुक्सान हो जाता है इसकी बारे में हमने कहा था कि आप ऐसे कानून में अमेंड करें कि मंडी में सेब एक दम जो ये ग्रो है ये सक्रियना होकर कानूनी बेवस्ता में लाकर उनके उपर शिकंजा कसा जाए और उन्होंने एक बात और कही कि इसमें जो इंपोर्ट ड्यूटी है वो भारती जन्ता पाल्टी ने 75% से 50% किये इसी के उपर बात आपसे मेरा ये कही सवाल है सत्ता पक्ष कहे कहना है यानि कॉंग्रेस कहे कहना है कि प्रधान मंतरी जब हिमाचल आते हैं चुनावी रैलियों के दौरान बड़े-बड़े वाइदे करते हैं सेब के ओपर जो आयात शुलक है उसे 100% किया जाएगा लेकि पर कॉंग्रेस 2004 में दीश के अंदर आई और 2008 में अनन्द शर्माजी जो हिमाचल परदीश के रहने वाले हैं एपल बैल्ट को बहुत अच्छी तरह जानते हैं उन्होंने इसको पजास से 75% किया था उसमें टीडी जो साइन की थे उन्होंने उसकी विजास से बहुत दिकत आई जब हमने इसको दोबारा हमारी गवर्मेंट आई हमने इसको दोबारा 75% किया पर इंटरनिशनल लेबल पर इसका बहुत विरोध हुआ और उन्होंने जो कहा कि आपने पहले ये साइन किये हैं अब इसको आप चाहिए नहीं कर सकते और इंपोर्ट ड्यूटी को आप फ्रूट में जत्व परचनी कर सकते ये इंटरनिशनल लेबल में डिसाइड हुआ है कंट्रिवाइस नहीं वर्ल लेबल के इसमें डिसाइड हुआ है उसमें दिक्ट आई इसलिए वो दोबारा करना पड़ा पर इसमें असलियत यह कि कुछ सेब टर्की का और इरान का सेब इलिगल तरीके से आ रहा हूँ वो रोकने के लिए हमने सरकार से विंति किये सेंटर गौर्मेंट से कि अफगानिस्तान में जो फ्री टीडी है वो भी खतम करके वो अगर फ्री खतम होता है उसे उसे इंडिया में सेब जो बागवान है उनका सेब रेट अच्छा भी आत्मी कास शर्मा, जनता टीवी, श्यूलाग